नमस्कार साथियों, आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं 23 अगस्त की पीटीआई भर्ती परीक्षा का मामला पहुंचा HighCourt. पीटीआई भर्ती परीक्षा सरकार और आयोग से मांगा जवाब। तो साथियों, पीटीआई शिक्षकों की भर्ती के लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित की गई 23 अगस्त की परीक्षा को चुनौती देने वाली याचिका पर पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय ने हरियाणा सरकार सहित कर्मचारी चयन आयोग व अन्य को नोटिस जारी करते हुए जवाब मांगा है। तो साथियों, जो 23 तारीख का पीटीआई भर्ती परीक्षा हुई थी उसका मामला अब HighCourt में पहुंच चुका है उसको चुनौती देने के लिए। तो पूरी खबर के लिए चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो पूरी खबर इस प्रकार है। कुरुक्षेत्र निवासी अंजलि रानी ने एडवोकेट रविंदर बांगड़ के माध्यम से याचिका दाखिल कर HighCourt को बताया कि परीक्षा आयोजित करते हुए नियमों को दरकिनार किया गया है। हैरत की बात तो यह है, परीक्षा में दिए गए सवालों में से 20 से अधिक सवाल ऐसे थे जो सिलेबस में थे ही नहीं। इसके साथ ही पूरी परीक्षा प्रक्रिया विवाद से जुड़ी रही और तब और भी ज़्यादा बढ़ गया जब परीक्षा आयोजित करने वाले स्टाफ सदस्य का एक सदस्य हिसार में उत्तर कुंजी के साथ पकड़ा गया जो किसी उम्मीदवार की मदद कर रहा था। उसको लेकर दी गई शिकायत के बाद पुलिस ने इस संदर्भ में मामला दर्ज किया। ऐसे में यह स्पष्ट हो जाता है कि इस परीक्षा में गोपनीयता का ध्यान नहीं रखा गया। कई परीक्षा केंद्र में परीक्षार्थियों के बायोमेट्रिक निशान भी नहीं लिए गए तो कहीं अन्य प्रकार की कमियां पाई गई। जब उत्तर कुंजी की परीक्षा के दौरान उपलब्ध करवाई जा रही थी तो इसके मायने यह थे कि परीक्षा का पेपर लीक हो चुका था। ऐसे में इस परीक्षा का कोई औचित्य नहीं बचता। याची ने परीक्षा को रद्द करने और नए सिरे से परीक्षा करवाने व इस मामले की निष्पक्ष जांच करवाने की मांग की है। तो याचिकाकर्ता ने कहा, नियमों को दरकिनार कर करवाई है ये परीक्षा। तो ये है अमर उजाला अखबार की तरफ से आज की पीटीआई भर्ती परीक्षा के बारे में अपडेट। इसी प्रकार की अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। धन्यवाद साथियों, जय हिंद साथियों।